Welcome friends in health rainbow. दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इओसिनोफिलिया तथा उससे रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे। यदि हम बात करें इओसिनोफिलिया होता क्या है, तो इओसिनोफिलिया जो बीमारी है इसका जो संबंध होता है हमारे खून से संबंध होता है। खून में हमारे क्या क्या होता है? हमारे खून में क्या होता है? आरबीसी मतलब जिसको रेड ब्लड सेल्स बोलते हैं, व्हाइट ब्लड सेल्स मतलब, मतलब सफ़ेद रक्त कोशिकाएं और प्लेटलेट। तो यहाँ जो इओसिनोफिलिया का जो संबंध होता है इओसिनोफिल से होता है, जो डब्ल्यूबीसी मतलब व्हाइट ब्लड सेल्स का एक हिस्सा होते हैं। अगर इओसिनोफिल की बात करें तो इओसिनोफिल क्या करते हैं, ये व्हाइट ब्लड सेल्स में पाए जाते हैं और ये क्या करते हैं, रोग से लड़ने में मदद करते हैं। कौन कौन से रोग, मतलब हमारे शरीर में जब भी कोई वायरस है, बैक्टीरिया तथा अन्य कोई बाहरी पार्टिकल आता है तो उससे हमारे शरीर की रक्षा करने में ये मदद करते हैं। अब इओसिनोफिलिया में होता क्या है, तो इओसिनोफिलिया में क्या होता है, जो इओसिनोफिल होती है उनकी जो काउंट होती बढ़ जाती है, मतलब उनकी संख्या जो होती है ज़्यादा हो जाती है। और कितनी होनी चाहिए इओसिनोफिल काउंट? नॉर्मल काउंट जो होती है एब्सोल्यूट इओसिनोफिल की वो होती है नॉर्मल जो होती है 500 सेल्स पर माइक्रोलीटर। अब इओसिनोफिलिया में क्या होता है, ये जो काउंट होता है बढ़ जाता है, इसका लेवल हाई हो जाता है AEC का। यदि हम बात करें इओसिनोफिलिया क्यों होता है, कौन सी बीमारी की वजह से होता है, कौन कौन से उसके मुख्य कारण होते हैं, तो उसमें जैसे पहला जो सबसे होता है दवा का किसी का रिएक्शन है, आपने कोई दवाई ली उसकी पावर ज़्यादा है उसकी वजह से ऐसा हो सकता है, या फिर हो सकता है कि आपको कोई इन्फेक्शन वगैरह हुआ हो, इन्फेक्शन की वजह से इओसिनोफिल का काउंट जो होता है डिस्टर्ब हो सकता है, या फिर आपको किसी तरीके की एलर्जी है या अस्थमा है, सांस लेने में परेशानी है, स्किन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, एक्जिमा है, या आपको क्रॉन डिजीज़ है जिसको आंत का रोग, आंतों का रोग बोलते हैं, या फिर आपको ब्लड कैंसर है जैसे कि एएमएल है या फिर एमडीएस है, या फिर दूसरा अन्य कैंसर के केसेस में भी इसका लेवल डिस्टर्ब हो सकता है। यदि हम बात करें इओसिनोफिलिया में आपको क्या नहीं खाना चाहिए, तो आपको एलर्जिक फूड अवॉइड करना चाहिए जिनसे आपको एलर्जी है। जैसे बहुत सारे लोगों को दूध से एलर्जी होती है, दही या पनीर, डेयरी प्रोडक्ट से, या फिर हो सकता है आपको अंडे से एलर्जी है, या मूंगफली से एलर्जी है, या समुद्री खाना जो होता है मछली वगैरह उससे एलर्जी होती है। तो ये आपको किसी सी चीज़ से भी अगर एलर्जी है तो आप ऐसा ना खाएं, क्योंकि इससे आपका इओसिनोफिल काउंट पर और ज़्यादा असर पड़ सकता है। या फिर बहुत सारे लोगों को सोया प्रोडक्ट से भी एलर्जी होती है, तो ऐसी चीज़ें ना खाएं जिनसे आपको एलर्जी हो। इओसिनोफिलिया के लक्षण क्या होते हैं? इसमें क्या होता है कि आपकी स्किन पर क्या चकत्ते पड़ सकते हैं, छोटे छोटे दाने हो सकते हैं, खुजली हो सकती है, आपको दस्त लग सकते हैं, आपको सांस लेने में कठिनाई हो सकती है, आपको नज़ला हो सकता है, आपकी नाक वगैरह बह सकती है।
तो इसके लिए कौन सी जांच करवाएंगे इओसिनोफिलिया के? इसके लिए जो टेस्ट होता है कंप्लीट ब्लड काउंट, उसमें क्या होता है आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट, मतलब आपके खून की सभी उसमें काउंट आ जाता है। अगर आप स्पेसिफिक करवाना चाहते हैं तो आप टेस्ट करवा सकते हैं एब्सोल्यूट इओसिनोफिल काउंट, जो इसके लिए ज़्यादा सबसे ज़्यादा एप्लीकेबल होता है। उसके अलावा आपके डॉक्टर हो सकता है चेस्ट इन्फेक्शन पता करने के लिए एक्सरे करवाएं और इन्फेक्शन के लिए ईएसआर या सीआरपी टेस्ट करवाएं। हो सकता है आपको डायरिया वगैरह हो, उसके लिए स्टूल एग्जामिनेशन करवा सकते हैं, या आगे कैंसर वगैरह पता करने के लिए आपको ब्लड स्मीयर या फिर बोन मैरो बायोप्सी की भी ज़रूरत पड़ सकती है। तो यहाँ पर जो इओसिनोफिल काउंट टेस्ट की हम बात कर रहे हैं, AEC test, उसके लिए जो नॉर्मल ब्लड सैंपल चाहिए होता है, या ब्लड सैंपल जैसे आपकी नॉर्मल हाथ से जो सैंपल लिया जाता है सेम उसी तरीके से ये सैंपल होता है और इससे आपको एब्सोल्यूट इओसिनोफिल काउंट का संख्या पता चल जाएगी कि कम है, ज़्यादा है, नॉर्मल है। यदि इओसिनोफिलिया के इलाज के बारे में बात करें, ट्रीटमेंट के बारे में बात करें, तो ये डिपेंड करता है हालात पे कि मतलब आपको किस वजह से इओसिनोफिलिया हुआ। पहले आपके डॉक्टर आपको समझेंगे, उसी से फिर उसी बीमारी का इलाज करेंगे। हो सकता है आप कुछ मेडिसिन वगैरह ले रहे हैं, आपको उसको मेडिसिन वगैरह रोकना पड़ सकता है। हो सकता है आपको मेडिसिन रिएक्शन की वजह से हुआ हो, या आप जो खाना वगैरह खा रहे हैं डॉक्टर आपसे पूछेंगे वो खाना आपको अवॉइड करना पड़ेगा, वो आपको खाना नहीं लेना होगा, उसकी वजह से ऐसा कर सकते हैं। यदि हम बात करें इओसिनोफिलिया के इलाज के लिए कौन से डॉक्टर को दिखाएं, तो उसके लिए हो सकता है आपको स्किन से रिलेटेड, अगर त्वचा से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आपको स्किन स्पेशलिस्ट को या जिसको डर्मेटोलॉजिस्ट बोलते हैं उसको दिखाना होगा। या फिर आपको बहुत लंबे समय से प्रॉब्लम चल रही है, आपको नज़ला जुकाम वगैरह बना रहता है, तो आपको इम्यूनोलॉजिस्ट से मिलना पड़ेगा। और बाकी अगर दस्त वगैरह है या दूसरी समस्या है, नॉर्मल प्रॉब्लम है, तो आप उसके लिए आपको जनरल फिजिशियन या एमडी फिजिशियन से मिलना होगा। सो, इससे रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं, और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें। This thank you very much for watching Healths Rainbow.